First topic अपना डालिए, what is Reiki? दिखिए, Reiki के बारे में थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत तो सब लोग सुनी रखे होंगे. Reiki actually क्या होती है? एक जापानी टेक्निक है Reiki, जो दो शब्दों से मिलकर बनी है Re और Key. ठीक है, Re क्या होती है? कोई भी चीज जो की Universal है. और Key क्या होती है? एक Life Force Energy. Life Force एक ऐसी Energy जिसकी वज़े से हम जीवित रहते हैं. बच्चा जब जन्म लेता है, तो उसके अंदर चाहिए मात्मा बोले, या बोले सांस चल रही है, या कुछी भी बोले, एक शक्ती जरूर होती है, जिससे वो जीवित होता है. चीक है? तो वो कहलाती है की? तो रे और की मिलकर बनी रे की? यानि रे की क्या है? एक ऐसी शक्ती है, ब्रम्हांड की एक ऐसी शक्ती है, जो सर्विव्यापी है, चारों तरफ मौजूद है. चाहिए आप कहीं भी बैठ कर हीलिंग करें, अपने घर में करें, छट में करें, बालकनी में करें, नदी किनारे करें, हर जगह रे की मौजूद है. दिन में भी, रात में भी, दोबहर में भी, सब जगें, सुबह भी. ठीक है? तो रेकी एक ऐसी उर्जा है. इस उर्जा को, जब भी आप रेकी सीखें, तो ये सोच कर चले, कि आप स्पिरिच्वालिटी से जुड़ने जा रहे हैं. आध्यात्मे की तरफ आप एक कदम बढ़ा रहे हैं. क्योंकि रेकी कोई ऐसा नहीं है, कि ऐसी उर्जा आ गई कि एलोपेथ की गोली की तरह है, कि आपने खाई है, तो रिजल्ट आना ही आना है. ऐसा बिल्कुल नहीं है. रेकी क्या है? स्पिरिच्वल एनर्जी है, इसको हमेशा दिमाग में बना कर रखें. जब भी रेकी करें, ऐसा नहीं है कि बस आपने हाथ रखा है, और आप इदर उदर देख रहे हैं, कुछ और सोच रहे हैं, तो रेकी अपना काम करेगी, आपको रिजल्ट आएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है. रिजल्ट तब आएगा, जब उसके साथ आप इंटेंशन भी जोड़ो. आप पूरे इंटेंशन से कि इशरी उर्जा, ब्रह्मान की उर्जा मेरे हाथों में है, और मेरे हाथों से फ्लो होके, मेरे शरीर में जा रही है. तब आपको रेकी का मैक्सिमुम बेनिफिट होगा। तो ये होती है रेकी.